नमस्कार। आ, हमारे अगले वक्ता हैं C P I M general secretary Sitaram Yechury. Please come sir, please give him a very big hand. Sitaram Yechury, C P I M general secretary. राष्ट्र सुरक्षा और विपक्ष की भूमिका, किस तरह से विपक्ष पुलवामा और बालाकोट के बाद खास करके राष्ट्र सुरक्षा को देखता है, इस पर हमसे चर्चा करने के लिए हैं C P I M general secretary Sitaram Yechury ji. Yechury ji, आप एक ऐसे हॉल में हैं जहां जनरल्स दिखाई दे रहे हैं, बहुत मिलिट्री के लोग दिखाई दे रहे हैं, जो आजकल समझते हैं खासकर कि लेफ्ट और विपक्ष जो है वो एक तरह से एक ऐसी भूमिका अदा कर रहा है जिससे उन्हें लगता है कि आप देश विरोधी हैं। मैं देशद्रोही शब्द नहीं यूज करूंगा, ये पॉलिटिशियंस यूज करते हैं, पर आप मुझे बताइए किस तरह से आप देखते हैं जब आर्मी का कोई जनरल या सरकार का कोई मिनिस्टर टीवी पर आप आकर कहता है कि विपक्ष जो है वो देश विरोधी है?
देखिए, पहली बात तो यह है कि ये सवाल जो आप पूछ रहे हो मुझे, अब हमारे सैनिकों को और बहादुर लोगों की एक्सक्यूज़ मत लीजिए आप। अगर आपके मन में है ये सवाल तो पूछिए आप। <laughs> आप पूछ रहे हैं, अब आप उनको उनको इंसल्ट मत करिए आप।
नहीं नहीं, मैं टीवी पर देखता रहता हूं, मैं टीवी पर यह देखता रहता हूं कि लोगों को आजकल पेट्रियोटिज्म के सर्टिफिकेट दिए जाते हैं।
हाँ, तो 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 ना सुनिए, वो वो बात वो बात हम भी देख रहे हैं, लेकिन सवाल ये है कि आप जो है राष्ट्रीय सुरक्षा की बात कह रहे हो। राष्ट्रीय सुरक्षा जो है हर समय उसके अंदर पक्ष और विपक्ष कभी नहीं होता, जहाँ तक हम हमारी ताल्लुकात है, और और उसके अंदर ना पक्ष है ना विपक्ष है। राष्ट्रीय सुरक्षा हम सब के लिए उतना ही महत्व है जितना महत्व बाकी सब लोगों के लिए होगी। तो यहाँ पर ये लेबल करना कि भाई ये साथ है ये विरोधी है, ये हम समझते हैं कि सबसे बड़ा खतरा नेशनल सिक्योरिटी के लिए यही है। जो आतंकवादी हमारे देश के अंदर घुसपैठ करके हमारे देश के ऊपर हमला करते हैं, उन आतंकवादियों के खिलाफ भारत एकजुटता के साथ पूरा विपक्ष, पक्ष और पूरी जनता ने एकजुट के साथ खड़े होकर उसका विरोध करता है, उसको हराना है अपने देश के हित में। वो आतंकवादी यही चाहता है कि हम अपने बीच में फूट डाल के हम खुद लड़ते जाएं ताकि उसको फ़ायदा मिले। अफसोस की बात है कि सरकार और सरकार से ज़्यादा आप मीडिया वही काम कर रही है कि ये फूट फैलाने की, जब एकता की ज़रूरत है। अब विरोधी कौन है? जो फूट डाल रहा है वो है विरोधी, जो एकता चाह रहा है वो विरोधी नहीं है, वो देशभक्त है।
अब ये फूट जो डाल रहे हो आप, इससे हम समझते हैं कि हमारे देश के लिए बहुत बड़ा खतरा इसी से पैदा होता है। तो आज हम कह रहे हैं कि आतंकवाद और सुरक्षा की बात आज पे क्यों आ रही है एजेंडे पे, बालाकोट के बाद? इससे पहले क्या था हालत आतंकवाद का आपके पास? मैं आपको आंकड़े बताऊं?
आप आप कुछ नंबर लेके आए हैं, आप बताइए
नो नो आंकड़े बताऊं मैं आपको? आ, राष्ट्र की सुरक्षा जो है हर समय मुद्दा है, ये एक चुनाव के लिए नहीं है, ये हर समय मुद्दा है। और पिछले पाँच साल और ये पाँच साल अगर आप आप इसको कंपेयर करके देखें आप, तो टेरर अटैक्स जो हुए थे पिछले पाँच साल दो हज़ार नौ से दो हज़ार चौदह में एक सौ नौ थे और इस पाँच साल में हुए छः सौ छब्बीस। जवान जो हमारे शहीद हो गए पिछले पाँच साल में थे न, आगे पहले वाले पाँच साल में थे एक सौ उनतालीस और इस पाँच साल में हो गए चार सौ अड़तीस, तिरासी, अड़तीस नहीं तिरासी, चार सौ फोर एटी थ्री। और आपके सीज फायर वायलेशन जो हुए थे the five years earlier two thousand nine and fourteen में, वो थे फाइव सिक्स थ्री और इस पाँच साल में हुए five thousand five hundred and ninety six.
आप कहना क्या चाहते हैं?
बताता हूँ मैं अभी। और जो जो सिविलियन जो मरे हैं वो पहले पाँच साल में बारह थे और इन पाँच सालों में दो सौ दस। अब ये सुरक्षा का खतरा ये हर समय बरकरार है देश में, अभी कोई नई बात नहीं है जो आपने जो है खोज के निकाला इसको। अब इसका सामना करना चाहिए और उसके लिए क्या हम तैयार हैं या नहीं, वो है सवाल, वो पूछिए आप। ये नहीं कि अब पुलवामा के बाद क्यों नहीं आया ये चर्चा, राष्ट्रीय सुरक्षा को खतरा नहीं। पुलवामा के बाद, बालाकोट के बाद कितने सैनिक हमारे शहीद हुए, कितने आपके टेररिस्ट अटैक हुए आपके जम्मू के अंदर, क्यों, क्या सतर्कता है हमारी, वो सवाल होनी चाहिए कि हम लोग सब सुरक्षित है कि नहीं। और ये सुरक्षा की बात जब आप कहते हो राजदीप जी, याद रखिएगा सुरक्षा एक मिलिट्री सुरक्षा है, दूसरी सुरक्षा जिंदगी की है कि आज अगर हमारे अन्नदाता किसान आत्महत्या कर रहा है, क्या सुरक्षा है उनको? आज हमारा नौजवान जो हमारा देश का मेजॉरिटी है आबादी का, वो भविष्य है देश का, वो लाचार घूम रहा है बिना नौकरियों के और नौकरियां घट रही है, वो सुरक्षा है? भूखमरी को दूर करना अगर नहीं करोगे तो वो असुरक्षा है सबसे बड़ी। तो ये सब सुरक्षा के मामले को जो है सिर्फ एक इंसिडेंट एक बालाकोट तक आप सीमित करके और उसके आधार पर चुनाव लड़ने की बात जो कह रहे हो, ये हम समझते हैं सबसे बड़ा डिसर्विस हो रहा है देश के साथ।
मैं इसलिए ये सवाल पूछ रहा हूं क्योंकि आप जान रहे हैं कि पुलवामा और बालाकोट एक ऐसे समय हुआ है जब चुनाव होने आ, आ रहे हैं और उस माहौल में कहीं ना कहीं राजनीतिकरण तो हो ही रही है। सरकार कह रही है देखिए हमने एक मस्कुलर नेशनलिज्म दिखाई है, हमने हमारी ताकत दिखाई है।
इसलिए ये कहीं ना कहीं इसको आप एक राजनीतिकरण उसे मिल ही गया है क्योंकि चुनाव आ रहे हैं। आपने बेरोजगारी की बेरोजगारी की बात की, आपने कृषि संकट की बात की, लेकिन इस समय लगता है देश में नंबर वन इशू जो बनकर आया है वो है नेशनल सिक्योरिटी।
माफ करना, ये इशू आप बना रहे हो, आप आप नहीं बनाए।
आप यानी कौन? मीडिया
जो जो किसान आत्महत्या कर रहा है उसके लिए सवाल ये है कि वो जिंदा रहेगा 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 कि नहीं। जो नौजवान लाचार घूम रहा है, गलत रास्ते पकड़ रहा है, उसकी चिंता है और उसकी सुरक्षा है, उसको नौकरी मिलेगा कि नहीं। जो करोड़ों की तादाद में लोगों की जो चटनी हो रही है आज, पता नहीं आपके कंपनी में कितनी हुई, लेकिन जो हो रही है चटनी आज आज उन लोगों की सुरक्षा, वो उनकी चिंता है।
सर, लेकिन ये
ये राष्ट्रीय सुरक्षा का ये मुद्दा बना रहे हो आप, ये हर समय चिंता है राष्ट्रीय सुरक्षा में। आंकड़े निकाल के आपको बताया, ये हर समय हमारी प्रायोरिटी है देश की सुरक्षा, मिलिट्री ढंग से, लेकिन देश की आवाम की भी सुरक्षा चाहिए, जिंदगी।
सर हमने नहीं बनाया। आप आप देखिए सरकार ने क्या कहा पुलवामा और बालाकोट, विशेषतर बालाकोट के बाद उन्होंने कहा हमने वो किया है जो इकहत्तर के बाद पहली बार हुआ है।
अरे सरकार
हम पाकिस्तान में जाकर, उनके प्रधानमंत्री के शब्द है, मेरे शब्द नहीं है, उन्होंने ये कहा हम फिर से जाएंगे, उनको अपने घर में घुसकर मारेंगे। ये प्रधानमंत्री के शब्द हैं, आप मीडिया को दोष नहीं दे सकते।
जी
हमारे प्रधानमंत्री वहां जाकर ये कहते हैं और एक तरह से क्रेडिट ले रहे हैं।
तो ठीक है, तो आप भी आप भी हमारे साथ प्रधानमंत्री को दोष दीजिए इसकी रा, इसकी राजनीतिकरण का। इसका दोष जाता किधर है राजनीतिकरण की? आज बहुत बड़ा आर्थिक हमला हुआ देश के ऊपर, ये अमेरिका ने जिस तरीके से ये टैरिफ्स बढ़ा दी और आर्थिक हमला जो हुआ हमारे देश के ऊपर, उनके भी घर घर में जाके मारोगे?
नहीं नहीं, राजनीतिकरण किसने किया?
आ, नहीं, नहीं आप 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 क्या
एक मिनट, नहीं नहीं एक मिनट सर, राजनीतिकरण किसने किया? जब आ, बालाकोट कोट हुआ तुरंत आपकी आपकी एक स्टेटमेंट आई थी, आपने I F को सराहना दी थी, उनको कॉन्ग्रेचुलेट किया था।
क्या
उसके एक हफ्ते बाद आपका एक स्टेटमेंट आता है, आप ट्वीट भी करते हैं, मैं आपको ट्वीट पढ़ाता हूं क्योंकि आप चेन्नई में चेन्नई में थे मुझे लगता है, लेकिन एक प्रेस कॉन्फ्रेंस पे आप कहते हैं, this is an orchestrated effort by the B J P and R S S to rouse jingoistic nationalism after the Pulwama terror attack. एक राष्ट्रवाद की एक तरह से एक एक माहौल बनाने की कोशिश है।
एक एक एक
एक नंबर टू आप कहते हैं, ट्वीट करते हैं, Air Force has not counted, the government is speaking in multiple voices, B J P party president Amit Shah is dishing out numbers की दो सौ पचास लोग मारे गए। If he has access to secret information which even I A F chief does not have, it is a breach of national security. If not, he is lying. वो झूठ बोल रहे हैं।
जी बिल्कुल।
ये आपका ट्वीट है। तो
और और दोनों के बीच में फ़र्क क्या है? पहले दिन जब हमने प्रशंसा की और एक हफ्ते बाद आप बता रहे हो, बीच में हुआ क्या? हुआ क्या? बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आकर देश को बताते हैं इस बार कड़ी जवाब मिलेगी पाकिस्तान को, क्योंकि ये कांग्रेस की सरकार नहीं है। राजनीतिकरण शुरू किसने किया?
यहाँ पर पूरे पूरे पॉलिटिकल पार्टियां मिलकर एक संयुक्त स्टेटमेंट में जारी करके पूरा ना सिर्फ प्रशंसा की हमारी एयरफोर्स की कि वो अपने टारगेट्स चुन के उनके ऊपर अटैक सक्सेसफुली किया। हमने कहा सरकार के हर कदम के लिए हम लोग सब मिलकर इस आतंकवाद के खिलाफ लड़ेंगे। जिस दिन हुआ उसके नेक्स्ट डे ये स्टेटमेंट आता है, उसके अगले दिन ये कड़ी जवाब मिलेगी क्योंकि ये कांग्रेस की सरकार नहीं है। अरे कांग्रेस के साथ हमारा कुछ लेना देना नहीं है, लेकिन सवाल ये है आज कि इस तरीके से राजनीतिकरण क्यों कर रहे हो भाई? इसका फायदा किसको है? वही आतंकवादी को फायदा है जो टूट फूट डालना चाहता है हमारे बीच में, वही आतंकवादी चाहता है कि अब कश्मीरियों के पीछे हमले ऊपर हमले हो, और वही चाहता है एक कौम के लोगों के ऊपर हमले हो, और इस फूट के वजह से उनको फायदा है। आप याद करिए राजदीप जी, आप भी उसी अखबार में कॉलम लिखते हैं, शायद अभी भी लिखते हैं, लेकिन उस अखबार में पहले फ्रंट पेज पे नाइनटीन नाइंटी एट में जब मैं जो एक वोट से मेजॉरिटी हार गई सरकार और चुनाव आ रहे थे, तो उनसे सवाल पूछते हैं जैश ए तैयबा का प्रोपेगेंडा चीफ, इंटरव्यू छपा है हिंदुस्तान टाइम्स के फ्रंट पेज पे, उनसे पूछते हैं इस चुनाव में कौन, तुम क्या चाहते हो, कौन जीते इंडिया में? वो कहता बिल्कुल हम चाहते हैं वाजपेयी आए वापस। वो बोलते क्यों? कहता एक साल के अंदर हमें न्यूक्लियर पावर बना दिया पाकिस्तान को, और जितना मजबूत वो होंगे इंडिया में उतना मजबूत हम होंगे पाकिस्तान में। अब ये दोनों एक दूसरे को फीड करने वाली बात, उस उस जाल में मत फंसो, वो है देश विरोधी।
सर मेरा ये कहना है, जब आप ट्वीट करते हैं और आप सवाल उठाते हैं कि भाजपा के अध्यक्ष नंबर क्यों दे रहे हैं, उनके पास क्या कोई खुफिया जानकारी है ये, और फिर उसके बाद ममता बनर्जी और दूसरे जो विपक्ष नेता है वो भी उसमें कूद पड़ते हैं और कहते हैं कि हमें बताइए नंबर कितने लोग आपने मारे। तो एक तरफ से विपक्ष कहते हैं कितने लोग मारे और दूसरी तरफ से आप कहते हैं भाजपा अध्यक्ष ने क्यों कहा कि ढाई सौ लोग मरे हैं।
सुनिए यार, यार देखो इसको तोड़ मरोड़, बिल्कुल इसको तोड़ मरोड़ के मत भेज लो। भाजपा अध्यक्ष कहते हैं ढाई सौ, देश के होम मिनिस्टर साहब कहते हैं कि तीन सौ मोबाइल थे वहाँ पे, वो अब नहीं चल रहे हैं, इसका मतलब है तीन सौ मरे। एक और कैबिनेट के मंत्री कहते हैं साढ़े चार सौ मरे, और एक और कैबिनेट के मंत्री कहते कोई नहीं मरा क्योंकि सरकार का उद्देश्य नहीं था, सरकार का, एयरफोर्स का, एयरफोर्स का नहीं, सरकार का उद्देश्य नहीं था कि हमें कोई कैजुअलिटीज़ चाहिए, हम दिखाना चाहते थे कि हमारे पास ये कैपेसिटी है। ये चार मंत्री जो आज के कैबिनेट में हैं, और ये चारों के चार अलग अलग अपने नंबर देते हैं। अब इसको क्या इसको क्या कहोगे आप? अब ये बात नहीं कह रहे हो, ये पूछ रहे हो कि हम पूछ रहे हैं कि कितने मरे। अरे जो बोल रहा है, जो सरकार में है, जो कैबिनेट के अंदर है, वो लोग इस तरीके के बयान जब देते हैं तब ये सवाल नेचुरली उठता है।
तो आप मानते हो कि बालाकोट पर एक तरह से एयरफोर्स पर सवाल उठाना गलत होगा? ये जो कुछ विपक्ष के नेता उठाते हैं सवाल कि आप हमें बताइए कि आखिर में आपने किया क्या, क्या आपको लगता है ये सवाल वाजिब है या नहीं?
अरे उसका ज, उसका जवाब एयरफोर्स चीफ ने ही दिया, जो पूरा पूरी देश ने उनको सलामी दी उसके लिए। कहा कि एयरफोर्स का जॉब है, टारगेट है, वो टारगेट को हिट करना, वो हमने सक्सेसफुली किया। हमने उनको तभी सलाम करके बोला बस, इसके अलावा उनकी कोई जिम्मेदारी नहीं, और वो अपनी जिम्मेदारी को बहादुरी से निभाया। तो अब ये सवाल आप क्यों उठा रहे हो? मेरी मेरी मतलब सवाल ये है कि आंकड़े मैं दिखाया पिछले पाँच साल में जो हो रहा है, राष्ट्रीय सुरक्षा का ये मसला हर समय ये रेलेवेंट है, जिंदा है, और सबको मिलके उसके खिलाफ लड़ना है। अब ये कहे कि मैं ज़्यादा अच्छी तरीके से लड़ रहा हूँ, तू नहीं लड़ रहा, मैं देशभक्त हूँ, तू देश विरोधी है, वही आतंकवादियों के हाथ में, उसके जाल में फंस रहे हो आप। यहाँ पर एकजुट होके करो। अब सिर्फ लालच चुनाव के अंदर फायदा मिलने के लिए, देश की सुरक्षा के लिए। अब अब देखिए, वरिष्ठ नेता है भाजपा के मुरली मनोहर जोशी साहब, एस्टिमेट्स कमेटी के वो चेयरमैन हैं। उनका रिपोर्ट बताता है क्या, डिफेंस के अंदर जो आपकी इन्वेस्टमेंट सबसे लोएस्ट है उन्नीस सौ बावन के बाद, बासठ के बाद सबसे लोएस्ट है, और forty percent of all defence equipment is obsolete.
बासठ के बाद।
देश की सुरक्षा बताइए,
तो आप समझते हो अगर डिबेट हो तो इस मुद्दे पर होना चाहिए कि हमारी फौज कितनी तैयार है जंग के लिए, हमारी फोर्स को आपने किस तरह की इक्विपमेंट दी है, क्योंकि आपको भी पता है पिछले नौ सालों से बुलेट प्रूफ का जो मामला था, मांग की गई थी दो हज़ार नौ में और अब दो हज़ार उन्नीस में अप्रैल के महीने में पूरी कंसाइनमेंट आने की उम्मीद है।
उम्मीद है,
नहीं उम्मीद है, एक इमरजेंसी परचेस हुई थी दो हज़ार सोलह में। अगर एक एक देश में दस साल लगते हैं बुलेट प्रूफ कॉन्ट्रैक्ट को अमल करने के लिए, इसका मतलब क्या है?
वही पूछिए ना सर,
नहीं, पर यह सब सवाल आप पार्लियामेंट में क्यों नहीं उठाते?
बिल्कुल उठाते हैं साहब।
ये केवल पुलवामा और बालाकोट के बाद क्यों होता है?
अरे हम
मैं ये पूछ रहा हूं, हम भी, मीडिया भी क्यों उठाता है केवल पुलवामा और बालाकोट के बीच? पर मैं पूछ रहा हूं कि इस मुद्दे पर कम से कम आम राय तो बननी चाहिए।
आप आप ये इस बिल्कुल।
वाई is it about कि मैंने ये किया, मैंने मैं मैं टार्जन तुम नहीं, ये कब तक चलेगा इस तरह से?
आप अब अब जो मुझे पूछना है सवाल आप पूछ रहे हो अब राजदीप जी, <laughs> ये यही मैं आपको पूछ रहा हूँ कि आप क्यों बना रहे हो ये इशू? अब अब ये ये सवाल का जवाब बताइए। पार्लियामेंट में बहुत बार उठा, बहुत बार हमने उठाया, और
प्रधानमंत्री कहते हैं यूपीए, प्रधानमंत्री कहते हैं ये यूपीए की विफलता है, यूपीए की सरकार थी दो हज़ार नौ और चौदह के बीच।
दो हज़ार ये दो हज़ार नौ और चौदह के बीच यूपी की सरकार थी। बुलेट प्रूफ का ऑर्डर किसने दिया था? वाजपेयी साहब की दूसरी सरकार ने। मिस्टर जॉर्ज फर्नांडिस थे देश के रक्षा मंत्री।
अब ये ये सब ये कि तू तू मैं मैं करके चुनाव में कुछ वोट मिल जाएंगे आपको, उसके लिए देश को गिरवी रखोगे? और सुरक्षा की बात कर रहे हो तो मैं बोल रहा हूँ देश की आवाम की सुरक्षा चाहिए भी, वो भी उतना ही मुख्य है।
क्या आप समझ
भूख भूखमरी को मिटाओ, अन्न सुरक्षा दो, हमारे अन्नदाताओं को आत्महत्या करने से बचाओ, हमारे नौजवानों को नौकरियां दो।
तो क्या कहीं आप समझते हैं ये पूरा जो जिस तरह से ये बहस छिड़ी है, कहीं लोगों को गुमराह करने की कोशिश है? असली मुद्दा जो है, जनता से जुड़े हुए मुद्दे हैं, उनको एक तरह से दूर हटाएं और इस पर लोगों का ध्यान केंद्रित करें, भावुक करें। क्या आप ये आरोप लगा रहे हैं कि केवल वोटों के लिए राजनीति हो रही है?
अफसोस की बात यह है कि आरोप हम आप पे भी लगा रहे हैं, मीडिया पे, आपको और कुछ नज़र नहीं आ रहा। हाँ, आपको और कुछ नज़र नहीं आ रहा। हाँ, भूखमरी है, लोग मर रहे हैं, आत्महत्या कर रहे हैं, लाचार हो रहा है नौजवान जो देश का भविष्य है, गलत रास्ते में जा रहा है वो, क्योंकि उसके लिए नौकरियां नहीं है। अब ये सब चीज़ें आपके नज़र में है ही नहीं, और आपके नज़र में सिर्फ यही सवाल है, क्योंकि क्योंकि इससे जब मुझ पर नहीं, मैं मीडिया पे लगा रहा हूँ, अगर आप आप गिल्टी मत फील करिए, हाँ, मैं, मैं मीडिया पे लगा रहा हूँ।
नहीं, आपके सर सर मुझ पर ये आरोप मत लगाइए। कल ही मीडिया के मीडिया पर आरोप लगाना जायज है, पर मैं आपसे ये पूछ रहा हूं कि पाकिस्तान का जो मसला है किस तरह से आप देखते हैं? क्या आप मानते हैं कि अब एक ऐसा समय आ गया है कि केवल डिप्लोमेसी से मामला नहीं चलेगा? पहले जब आतंकवादी बड़े हमले हुए हैं, हमने कोअर्सिव डिप्लोमेसी के जरिए पाकिस्तान पर दबाव डाला। अब कल देखना है कि चीन क्या करता है, मसूद अजहर को ग्लोबल टेररिस्ट डेजिग्नेट करता है कि नहीं यूनाइटेड नेशंस पर। बट मैं आपसे पूछ रहा हूं, क्या आप समझते हैं अब डिप्लोमेसी का समय खत्म हुआ है, अब इसी तरह से हमें जवाब देना पड़ेगा, मुंह तोड़ जवाब देने की बात?
डिप्लोमेसी का समय कभी ख़त्म नहीं होता, डिप्लोमेसी हर समय उसकी रेलेवेंस है, वो वो जिंदा रहेगी। लेकिन पिछले तीन चार सालों में ये डिप्लोमेटिक चैनल्स बंद ही है, कोई कोई डिप्लोमेसी के चैनल खुले है नहीं है पाकिस्तान और इंडिया के बीच में। अब सवाल यह है कि इंटरनेशनल कम्युनिटी क्या कहेगा। अब ये सवाल क्यों नहीं पूछ रहे हो भाई? अजहर महमूद आखिर वो यहाँ पे छः साल अपने हिरासत में था, वो आज रिहा हुआ कैसे?
सर तब सर तब पूरे सर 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 तब कई लोगों ने दबाव डाला था, तब परिवारों ने जाकर प्रधानमंत्री के घर के सामने प्रोटेस्ट करके दबाव डाला था मसूद अजहर के समय, कंदाहार के समय।
किसने किसने जाके उनको छुड़वाया? या एक एक सवाल हमने पूछा, करना उठाए, बिल्कुल उठाए, और अब अब
तब आपने सवाल नहीं उठाए थे, तब आपने उठाया था सवाल। मैंने कहीं नहीं देखा कि किसी भी दल ने जोर से यह सवाल उठाया कि आप मसूद अजहर को क्यों वापस दे रहे हैं पाकिस्तान को।
या नहीं, सवाल क्या उठाया हमने? सवाल ये उठाया कि वो वहाँ से निकल के श्रीनगर से अमृतसर में लैंड किया रिफ्यूलिंग के लिए, वहाँ से उड़ने क्यों दिया आप? वहाँ से उड़ने क्यों दिया? आज तक उस सवाल का जवाब नहीं है।
और और ये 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 पूछिए ना कि रिफ्यूलिंग के लिए अपने टेरिटरी में वो लैंड होता है हाईजैकर के हाथ से, और अमृतसर जैसा फोर्टिफाइड एरिया है, अपने कैंटोनमेंट्स कई सारे हैं नज़दीक, वहाँ से वो प्लेन को उड़कर कंदहार जाने की अनुमति कैसे मिली?
उसके साथ साथ सर एक सवाल उठता है, आपकी बड़ी अच्छी नहीं नहीं ये सवाल बिल्कुल पूछना चाहिए, वाजिब सवाल है, लेकिन इसके साथ एक और सवाल उठता है।
मेरी गुजारिश है पूछिए ये सवाल ना
आपके रिलेशन बहुत अच्छे हैं चीन के साथ, आपके पर्सनल सी पी I am के रिलेशंस चीन पार्टी पार्टी कम्युनिस्ट पार्टी के साथ।
पार्टी के, चीन के कम्युनिस्ट पार्टी के साथ, हाँ, हाँ, चीन के साथ।
कल <laughs> कल यूनाइटेड नेशंस में सबसे बड़ा मसला आ रहा है, क्या United Nation Security Council Masood Azhar को ग्लोबल टेररिस्ट डेजिग्नेट करेगी या नहीं? इसके पहले जब भी ये मसला उठा है, चीन ने अपने वीटो पावर्स के जरिए ये नहीं होने दिया है।
नहीं, ये गलत बोल रहे हो।
क्या आप आपको लगता है इस बार कोई फर्क होगा? क्या आप चाहते हो कि मसूद अजहर को ग्लोबल टेररिस्ट डेजिग्नेट किया जाए या नहीं?
डिक्लेयर डिक्लेयर करिए उनको ग्लोबल टेररिस्ट। ओसामा को भी डिक्लेयर किया था, लेकिन कितने साल बाद उसको जो है पकड़े गए फाइनली। तो सवाल ये है कि कार्रवाई क्या होगी, सवाल वो है, सिर्फ कागज में डेजिग्नेशन से मतलब नहीं। और वो हर देश यही पूछ रहा है इंडिया से, आप एविडेंस दीजिए हमें, उसके आधार पर हम निर्णय लेंगे। सिर्फ चीन नहीं, अमेरिका भी पूछ रहा है, ब्रिटेन भी पूछ रहा है, फ्रांस भी पूछ रहा है कि एविडेंस दो।
पर जब हमारी जब हमारी सरकार फिर ठोस कार्रवाई करती है जैश के खिलाफ, तो आप उसे सपोर्ट पूरी
अब एविडेंस क्यों नहीं, एविडेंस क्यों? अरे पहले बताइए एविडेंस क्यों नहीं दे रहे हो आप? पूरा है अपने पास एविडेंस, क्यों नहीं दे रहे हो
नहीं, वो एविडेंस आपको नहीं दे सकते ना, वो एविडेंस।
ना? मुझे नहीं यार, वहाँ पे इंटरनेशनल डिप्लोमेटिक चैनल पे बताओ उनको, वो सवाल पूछ रहे, मैं नहीं पूछ रहा हूँ सवाल, वो एविडेंस का पूछ रहे वो, मैं नहीं पूछ रहा हूँ।
आप बड़े खुश नजर आ रहे हैं ये कह के कि दुनिया पूछ रही है एविडेंस कहाँ है।
मैं कुछ क्या बात है भाई, इसके अंदर सवाल पूछा दुनिया ने, जवाब चाहता हूँ मैं दे। भारत का ये कॉन्फिडेंस है कि हमारे पास है वो पूरा सबूत जो ये काम कर रहे हैं।
तो आप मानते हैं जब सेना कहती है कि हमारे पास सबूत है, आपको सेना पर विश्वास है या नहीं?
बिल्कुल साहब, मैं कह रहा हूँ वो सबूत दिखवाइए दुनिया को, मेरे को पूरा विश्वास है, लेकिन दिखाइए ना दुनिया को। क्यों मुकर रहे हो बताओ आप? आप मीडिया से ये सवाल क्यों नहीं पूछ रहे हो कि दूसरा मुल्क कह रहा है एविडेंस दिखाओ और हम नहीं दिखा रहे हैं, जब हमारे पास है एविडेंस।
सर, जब ओसामा को भी मारा गया, यू एस ने कोई एविडेंस दुनिया के सामने नहीं रखा। मैं ये आपसे पूछ रहा हूं कि there कुछ ऐसा एविडेंस होता है जिसे आपको दुनिया के सामने दिखाने की जरूरत नहीं।
अब यू एस ए रखा या नहीं नहीं रखा सवाल वो
आप आप डिप्लोमेटिक लेवल्स पर आप डिप्लोमेटिक लेवल पर प्राइवेट कॉन्वर्सेशन में कर सकते हो, इसे कोई पब्लिक करने की कोई जरूरत नहीं है।
आप आप आप, आप वही कौन कह रहा पब्लिक करो, कौन कह रहा पब्लिक करो? हम कह रहे उन्हीं को बताओ, हमें कोई ज़रूरत नहीं है उस जानकारी का।
और दूसरी बात यह है कि अब ओसामा और अमेरिका की बात कह रहे हो, उनकी उनकी उनको क्यों ला रहे हो भाई इस इसके अंदर? वो इतना झूठ मूठ बोल के इराक के ऊपर हमला किया। अब अब ये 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 सवाल है, इसके साथ कोई संदर्भ नहीं है। हम हाँ
ये मुझ ये मुझे बताइए, कश्मीर का का मसला किस तरह से देखते हैं आप येचुरी जी? जो इस समय कश्मीर का मसला है आप उसे किस तरह से देख रहे हैं? अब चुनाव भी नहीं हो रहे हैं, स्टेट असेंबली इलेक्शंस भी पोस्टपोन हो गए।
अब ये
मैं आपसे साफ पूछ रहा हूं, क्या आप मानते हैं कि हमें जो भी कार्रवाई पाकिस्तान के खिलाफ करनी है वो अपनी जगह है, लेकिन जब तक कश्मीर का मसला और जब तक पॉलिटिकल प्रोसेस वहां रिस्टोर नहीं हो सकती, क्या आप मानते हैं बहुत कुछ हम नहीं कर पाएंगे जो हम करना चाहते हैं?
बिल्कुल, वो तो अहम सवाल है, लेकिन ये बताइए आप मुझे, ये सवाल आप भी नहीं उठाते हो, मतलब अफसोस की बात है कि अगर पार्लियामेंट के चुनाव के लिए सुरक्षा व्यवस्था ठीक है तो असेंबली चुनाव के लिए क्यों नहीं भाई? वही लोग है, वही जगह है, वही चीज़ें है। अब ये प्रोसेस पीस की जो बात कर रहे हो आप कश्मीर के अंदर पॉलिटिकल प्रोसेस, वो पॉलिटिकल प्रोसेस आएगी कब? जब जनतंत्र का हिस्सा बनेंगे। अब ये पार्लियामेंट कराने के लिए सुरक्षा ठीक है, ना कि आपके असेंबली के लिए। अब सवाल, एक मिनट एक मिनट पूरा सवाल का जवाब सुन लीजिए।
लेकिन जब एक जब माहौल
जहाँ तक कश्मीर के बारे में, सॉल्यूशन के बारे में एक रोड मैप तैयार हुआ था जब ऑल पार्टी डेलीगेशन राजनाथ सिंह के नेतृत्व में वो गई थी कश्मीर तीन साल पहले, और उसके बाद आकर एक लिखित बयान जारी किया था पूरे पार्टियों की तरफ से, जितने भी पार्लियामेंट के अंदर है पार्टियां, उन सब के तरफ से कहा था कि दो चीज़ों की ज़रूरत है जो सरकार इसको फ़ौरन करेगी। एक, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स, वहाँ पर उनके कश्मीरी यूथ के लिए रोज़गार के एवेन्यूज़ वगैरह वगैरह। दूसरा, initiating a political process of dialogue with all stakeholders, all stakeholders. This was, ये पढ़ा गया था रक्षा मंत्री की तरफ, I mean देश के गृह मंत्री की तरफ से, और देश के सामने रखा गया। अगर सॉल्यूशन की तरफ जाना है तो यही बात जो आपने पहले कहा उसको लागू करिए ना।
पर तब से बहुत कुछ बदला भी है, जमीनी हकीकत बहुत बदली भी है, सरकार वहां गिरी, एक नई ए, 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 राष्ट्रपति शासन है। मैं इसलिए पूछ रहा हूं आपको, एक आज की तारीख में आप क्या समझते हैं, कोई कश्मीर का आप मसला देखते हैं, कोई मैजिक बुलेट सोल्यूशन तो नहीं है?
बिल्कुल नहीं है, और उसके लिए रास्ता वही है जो इस जॉइंट बयान में दिया गया था। ये दोनों कदम लागू करिए, सरकार हो या ना हो, राष्ट्रपति शासन हो या ना हो, कोई अड़चन नहीं है इन दोनों कदमों को लागू करने के लिए। Confidence building measures and a political process of dialogue.
तो आप समझते हैं आज की तारीख में जब आप कहते हैं सब स्टेक होल्डर से बात होनी चाहिए, हुर्रियत से आज की तारीख में भी बात होनी चाहिए? हुर्रियत के नेताओं को तो जेल में भेजा जा रहा है, एक बार फिर उन्हें हाउस अरेस्ट में के बाद जेल में भेजा रहा है, और आप कह रहे हैं यहां कि सब स्टेक होल्डर से बात होनी चाहिए।
अरे देखिए, सवाल सब स्टेक होल्डर्स की बात तीन साल पहले कही गई थी, अब जेल में है तो उनसे बात तो नेचुरली होगी नहीं। सवाल सवाल वो वो नहीं है, सवाल यह है कि प्रोसेस तो शुरू करो आप।
प्रोसेस तो शुरू करो। जो सेपरेटिस्ट है, मेरा टारगेट क्या है कि लोगों को सेपरेटिस्ट से सेपरेट करो। हम भी सेपरेटिस्ट है, I want to separate the people from the separatist. अब अब इसको अगर ये करना है तो ये प्रोसेस चालू करो ना।
तो आप समझते हैं चुनाव होने चाहिए?
मैं समझता हूं कि अगर एक चुनाव हो रहा है पार्लियामेंट का तो असेंबली का क्यों नहीं हो रहा है? मेरे को समझ में नहीं आ रहा। सुरक्षा की कारण बताते, अगर पार्लियामेंट चुनाव के लिए सुरक्षा ठीक है तो असेंबली चुनाव के लिए क्यों नहीं भाई?
सर आखिर में आपको थोड़ा चुनाव के बारे में पूछते हैं। आ, चुनाव जिस तरह से का माहौल बन रहा है, क्या आप मानते हैं ये चुनाव है मोदी वर्सेस ऑल, सब एक तरफ आ गए हैं और दूसरी तरफ नरेंद्र मोदी हैं?
बिल्कुल नहीं सर, ये उन्हीं का नैरेटिव है जो आप आप लोग पॉपुलराइज कर रहे हो। ये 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 चुनाव है, ये चुनाव, ये मतलब हमारे यहाँ पर जो आंध्रा तेलुगु कल्चर में हाँ, एक फोक फॉर्म होता है ना, नाटक पेश करने का, और वो है बुर्रकथा बोलते हैं उसको।
हम्म
और दो लोग पीछे से, जो सूत्रधार जो है कहानी बताते रहते हैं, दो लोग पीछे से तंदाना ताना बोलते रहते हैं, मतलब उसके समर्थन। अब मीडिया का रोल वही हो गया, हाँ, जो जो उनका नैरेटिव जो है उसको जो है आप आप ये ये बोलते जाइए।
नहीं नहीं, महागठबंधन का ये महागठबंधन का नैरेटिव मीडिया ने नहीं शुरू किया, आपने शुरू किया था।
सवाल यह है, देखो साहब, अरे नहीं साहब, महागठबंधन देश के अंदर चुनाव से पहले कभी होती नहीं, हो ही नहीं सकती देश के स्तर पे। आपका इमरजेंसी को डिफीट करने के बाद भी जनता पार्टी बनी चुनाव के बाद, छियानवे में आपका यूनाइटेड फ्रंट बना चुनाव के बाद, अट्ठानवे में एन डी ए बना चुनाव के बाद, दो हज़ार चार में यू पी ए बना चुनाव के बाद, दो हज़ार उन्नीस में भी बनेगा चुनाव के बाद।
क्योंकि
अब अब ये नैरेटिव आप जो है ये यहाँ पे,
नहीं नहीं, सरकार का नैरेटिव है महामिलावट, ये शब्द सरकार ने यूज किया है। सरकार का कहना है मजबूत सरकार एक तरफ, महामिलावट दूसरी तरफ। ये हमारा नैरेटिव नहीं है, ये नरेंद्र मोदी जी, प्रकाश जावड़ेकर जी जो यहां बैठे हैं और अमित शाह जी का है।
अरे अपना मुल्क की एक मिलावट है, बंगाली से लेकर मलयाली तक क्या है, कश्मीरी से लेकर आपके मद्रासी तक क्या है, हम सब मिलजुल के तो है। भारत का मतलब यह है मिलावट लोगों का, और वो मिलावट को मिटाकर आप उसके ऊपर यूनिफॉर्मिटी थोपना चाहते हो, तो वो हो रहा है देश के हित के खिलाफ।
सर बट ये बताइए, ये किस तरह से आप कहते हैं कि चुनाव के बाद तय किया जाएगा कि सरकार का स्वरूप क्या होगा अगर एक विपक्ष की सरकार बनती है? आज की तारीख में बंगाल में आप और कांग्रेस साथ में लड़ने जा रहे हैं ममता के खिलाफ, केरल में आप और कांग्रेस एक दूसरे के विरोध में है, ममता बनर्जी कांग्रेस के साथ कहती है मैं खड़ी हूं, कलकत्ता में बड़ा अधिवेशन करती है, लेकिन वो कांग्रेस के साथ खिलाफ लड़ रही है। यहां दिल्ली में आम आदमी पार्टी और कांग्रेस एक दूसरे के खिलाफ लड़ रहे हैं, लेकिन कलकत्ता में एक मंच पर नजर आते हैं। ये किस तरह, इसीलिए ये शब्द यूज हो रहा है महामिलावट।
एक मिनट मैं बताऊं आपको, ये जो कि राजनीतिक गणित नहीं है, दो प्लस दो आप राजनीति में, I mean गणित में मिला लो तो चार बनते हैं। राजनीति में दो और दो रखो सामने, वो बाईस बन सकते हैं, वो शून्य बन सकता है। यहाँ पर राजनीति के अंदर चुनाव होगा देश की जनता के बीच में और इस सरकार की नीतियों के बीच में, और चुनाव होगा पिछले पाँच साल में हमारी रोजमर्रा जिंदगी की हालत क्या हुई। जब वोट डालने जाएंगे जाएंगे इस ये अहम मुद्दा होगी, क्या हमारा जिंदगी बेहतर हुआ या और खराब हुआ। अब इस सवाल पर मापदंड होगा चुनाव में।
आप ये नहीं मानते कि इस चुनाव में ये इस ये मापदंड होगा, क्या मैं नरेंद्र मोदी जी को एक बार फिर प्रधानमंत्री चाहता हूं या विपक्ष को, जहां अभी तक कोई प्रधानमंत्री का एक
पंद्रह साल पहले पंद्रह साल पहले राजदीप साहब आप ही के साथ एक बहस में हमने कहा था, तब कहा कि वाजपेयी साहब का विकल्प क्या है, हो ही नहीं सकता कोई।
इंडिविजुअल नहीं है? जी,
और इंडिया शाइनिंग के बोर्ड पे आप थे और आप ही मेरे से ये सवाल पूछा था। मैं बोला विकल्प जो है वो आएगा देश की जनता से, और आया। और जवाहरलाल नेहरू के बाद पहला प्रधानमंत्री दस साल लगातार विदाउट इंटरप्शन जो रहे वो थे डॉक्टर मनमोहन सिंह। तो आया, आपका विकल्प आया, स्टेबिलिटी भी आई। तो अब ये सवाल जो है देश की जनता को, भाई हमारे हमें विश्वास है उनके अंदर। आप जितने भी मुद्दे छेड़ लो आपकी मीडिया में, आखिरकार जब वोट डालने जाएंगे वो जाएंगे अपनी ज़िंदगी की हालत क्या है।
आप नहीं मानते पुलवामा बालाकोट के बाद पूरी तरह से राजनीतिक तस्वीर बदल गई है, बीजेपी को एक मोमेंटम मिल गया है, एक एजेंडा मिल गया, एक नैरेटिव मिल गया है।
नहीं, ये आप बना रहे हो मीडिया भाई, ये आम लोगों से जाके पूछो वहाँ पे नीचे उनकी क्या है, उनका बेसिक सवाल क्या है। खतरा है, सुरक्षा की बात है, बिल्कुल है, उसके अंदर का कोई दो राय नहीं है, लेकिन बेसिक बात यह है कि उनकी ज़िंदगी कैसी गुजर रही है, क्या बच्चों का भविष्य है कि नहीं है, क्या होगा उनको आगे को, पिछले पाँच साल में क्या हुआ, ये सवालें हैं जिसके आधार पर लोग वोट डालें। जो देश की मेहनत कश जनता की बात कर रहा हूँ, जो देश का सबसे बड़ा आवाम है।
येचुरी जी, लेफ्ट का क्या रोल रहेगा फिर? क्योंकि लेफ्ट को हमेशा आप माना जाता है आप लेफ्ट आउट हो गए हैं। दो हज़ार चार के चुनाव में आपने एक प्रमुख भूमिका अदा की थी, आपने मनमोहन सिंह जी की सरकार को समर्थन दिया था।
नहीं
आज की तारीख में क्या आप मानते हैं कि लेफ्ट कमजोर हो चुकी है और बंगाल में भी कमजोर हो चुकी है, त्रिपुरा से भी हट चुकी है, तो लेफ्ट का क्या आप मानते हैं बहुत ही कम रोल होगा अब राष्ट्र पॉलिटिक्स में, नेशनल पॉलिटिक्स में?
चुनाव देखिए, चुनावी चुनावी आंकड़ों के आधार पर गिरावट हुई है लेफ्ट की, ये हुई है दो हज़ार आपके दो दो हज़ार चार और दो हज़ार चौदह के बीच में।
ये हुई ये गिरावट। लेकिन दूसरा जो मापदंड है लेफ्ट का, वो है कि देश के एजेंडे को सेट करने में जन आंदोलनों के द्वारा इन सवालों के सामने ले आए, ताकि वो सवाल से कोई भी मुकर नहीं सकता। आज क्यों है ये बात कि सबको आज बात करना पड़ रहा है हमारे देश के किसानों के बारे में, सबको आज बात करना पड़ रहा है हमारे देश के नौजवानों के बारे में और नौकरियों के बारे में। क्यों? ये एजेंडा आया कहाँ से? ये एजेंडा आया आंदोलनों से, संघर्षों से, और वो संघर्षों के आधार पर देश के एजेंडे को सेट करने का भूमिका आज भी लेफ्ट का बहुत महत्व है।
आप नहीं मानते कि आज की तारीख में राइट विंग राइट विंग देश का एजेंडा सेट कर रहा है और आप रिएक्ट कर रहे हैं? वो जमाना चला गया जब आप सेट करते थे एजेंडा।
कहाँ कहाँ साहब, ये ये ये, ये किसानों की लाचारी का सवाल ये ये कहाँ से कौन सेट किया?
नहीं, आपके पास कोई सोल्यूशन तो नहीं है।
नो नो, क्यों नहीं
आप केवल वो लोगों के सामने कह रहे हैं कि किसान लाचार है। आज तक आपने किसान के के मुद्दों को लेकर कोई सोल्यूशन तो नहीं दिया।
सोल्यूशन? सबर सबर कर, सब क्यों नहीं दिया?
आप कह रहे हैं नौजवान लाचार है, आपने कोई सोल्यूशन नहीं दिया है।
ये आप सब्र करोगे तो वो होगा, आपके प्रचार के लिए वो फायदा नहीं है मीडिया को।
सर हर सर हर सवाल को आप मीडिया को दोष दे रहे हो।
सॉल्यूशन नहीं, सॉल्यूशन मैं बता रहा हूँ। अरे हर बार ये क्यों दे रहा हूँ? क्योंकि हम तो बोलते रहते हैं, आप उसको आप उसके ध्यान में ही नहीं आता आपको, मतलब आपके नज़र में ही नहीं आता। आज हम कह रहे हैं कि देश के हर नौजवान को आप स्वास्थ्य दे सकते हो, शिक्षा दे सकते हो, रोजगार दे सकते हो। अगर ये जो पंद्रह लाख करोड़ रुपए के कर्जे जो अपने बैंकों से ली गई, उसका आधा भी वापस ले आओ और उसको पब्लिक इन्वेस्टमेंट पे लगाओ, अपना इंफ्रास्ट्रक्चर बनाओ जो ज़रूरत है देश को, और उससे जो नौकरियां पैदा होगी वो वो हमारे हर नौजवान को एक बेहतर भविष्य दे सकता है। ये है रास्ता, करो। अगर हम आएंगे और हमारे दबाव के अंदर कोई सरकार रही तो करवाएंगे। ग्रामीण रोजगार योजना करवाए कि नहीं? अन्न सुरक्षा की कानून बनवाया कि नहीं? राइट टू इंफॉर्मेशन दिलवाया कि नहीं? हमारे देश के अंदर आदिवासियों को उनकी जंगलों की संपत्ति के ऊपर अधिकार दिलाए कि नहीं? ये सब होगा, हो सकता है। तो ये नहीं कि विकल्प नहीं है, विकल्प है। हम बता रहे हैं विकल्प क्या है वो। और किसानों के लिए क्या विकल्प है? आप ही ने वादा किया था, वही है विकल्प। आप ही ने वादा किया था कि उनकी उत्पादन का खर्चा जितना है उससे डेढ़ गुना ज़्यादा उनको न्यूनतम दाम पर दाम मिलेगा। आप ही ने किया था ये वादा। एक बार कर्ज माफी होगी ताकि वो कर्ज में डूबे हुए लाचारी में आत्महत्याएं ना करें, ये उसको लागू करो, ये है सोल्यूशन।
तो क्या आप समझते हैं कि इस चुनाव में जनता के सामने एक तरह से दो तस्वीरें हैं? एक नरेंद्र मोदी जी एक तस्वीर भारत की लोगों के सामने पेश कर रहे हैं, कह रहे हैं न्यू इंडिया, एक नया इंडिया लोगों के सामने रख रहे हैं, और एक आपका एक इंडिया है, आपका जो आइडिया ऑफ इंडिया कहा जाता है। क्या आप समझते हैं कि ये वाकई इन दो भारत की तस्वीरों के बीच में ये लड़ाई है, या आखिर में ये लड़ाई होगी क्षेत्रीय मुद्दों पर, रीजनल फैक्टर्स पर, या जैसे हमने शुरुआत में कहा राष्ट्र सुरक्षा को लेकर?
ना, ये मुद्दा होगा राष्ट्र सुरक्षा, सिर्फ मिलिट्री सुरक्षा नहीं, जिंदगी की सुरक्षा पे, जिंदगी के आम लोगों की, मेहनतकश लोगों की जिंदगी के सवाल पर, उनकी सुरक्षा के सवाल पर होगी ये मुद्दा।
सर नरेंद्र मोदी जी भी कहते हैं सबका साथ सबका विकास।
अच्छा भाई, आ, सा, सा, कहते तो है, अच्छे दिन की भी बात सुनी पाँच साल पहले, अब आ गया नया इंडिया, अच्छे दिन कहाँ गए भाई? तो अब ये ये बातें सुनने को जो आएंगे आएंगे। अब ये ये शब्दावली मेरा नहीं है, राष्ट्रीय अध्यक्ष भाजपा का ही है कि जुमले, ये जुमले आते रहेंगे। सवाल अल्टीमेटली होगा ये होगा जो रोज रोजमर्रे की ज़िंदगी के सवाल पर लोग जो है तय करेंगे किधर जाएगा उनका वोट, ये पक्की बात है।
येचुरी जी, केवल हमारे पास दो मिनट है। किस कुछ लोगों ने अपने हाथ उठाए थे, वो बड़े देर से उठा रहे थे, और ये ये इन दोनों अगर माइक है तो आप अपना सवाल पूछ लीजिए। माइक है सर, आप पूछ लीजिए अपना सवाल तब तक। जी
ये हमारे देश में क्या होता है कि जब कोई प्रॉब्लम होती है कुछ दिन तक उसको याद रखते हैं, फिर भूल जाते हैं। तो जो आज तक ने ये कार्यक्रम किया है सुरक्षा का, ये बहुत अच्छा किया है, क्योंकि चार पाँच दिन तक सब कुछ होता रहा, उसके बाद कुछ नहीं हुआ। ये जो चीज़ को आगे बढ़ाने के लिए या ये बात आई है कि आगे नेशनल सिक्योरिटी कैसे होनी चाहिए, वो बात। दूसरी बात मैं ये कहना चाह रहा था कि जो ये सवाल पूछे जाते हैं कि उस समय मसूद अजहर को क्यों छोड़ा गया, वो इतनी पुरानी बात हो चुकी, उस समय क्या परिस्थिति, कौन लोग थे, उसका जवाब इस समय कोई नहीं दे सकता। आगे क्या होना चाहिए वो बात होनी चाहिए।
ओके
तीसरी बात मेरी एक छोटी सी ये थी कि एविडेंस के बजाय आज की तारीख में जो अमेरिका है वो चाइना को कन्विंस कर रहा है कि हम जो है आप इसको मस, मसूद अजहर को के ऊपर प्रतिबंध लगाइए, वो सवाल नहीं पूछ रहे हैं।
जी
तो जो आप कह रहे थे वो बात ठीक नहीं है।
ओके, आ, एक मिनट, आप आप अपना सवाल पूछ लीजिए और फिर आ, आगे बढ़ते हैं।
नहीं जैसे आप
जी
क्यों नहीं मानता हूँ यार, उसकी जवाब मैं कैसे दूँ, चाइना देगी, कमाल कर रहे हो आप। अब अब आ, अरे
Sir, I मैं I am not a politician, I am a retired Air Force fighter and transport pilot.
नहीं नहीं, एक मिनट एक मिनट एक minute, yes very quickly.
उस हैसियत से मैं आपसे पूछना चाहता हूं, आपने अभी कहा कि अमृतसर से hijack plane I C eight one four को क्यों उड़ने दिया, कैसे उड़ने दिया? आप अगर वहां पे होते, if you were the commander और the A O C और the station commander of the airfield, आप उसको कैसे रोक सकते थे? आप अगर उस स्टेज पे, टेक ऑफ स्टेज पे अगर जहाज को रोकते, क्या आप दो सौ लोगों की जान खतरे में नहीं डाल रहे थे उस वक्त?
साहब
ये ये trend।
Okay, you made your point sir, उनको जवाब दीजिए।
साहब साहब सवाल ये है कि वहाँ पे लैंड हुआ, टेक ऑफ टाइम पे रोकने की कोई बात नहीं कह रहे, लैंड हुआ वहाँ पे, हुआ कि नहीं?
हाँ, लैंड हुआ ना, रिफ्यूलिंग के लिए रिफ्यूलिंग के लिए लैंड हुआ ना। अब वहाँ पर साहब आप आपकी पूरी इज्जत करते हैं, आप पायलट होंगे, उसकी बात नहीं कह रहा हूँ मैं। वहाँ पर क्या सर्कमस्टांस थे, आज तक पार्लियामेंट के अंदर इसका जवाब नहीं आया, आज तक इसका जवाब नहीं आया।
नहीं, ये देखिए देखिए सर, एक मिनट एक मिनट सर, क्रॉस क्वेश्चन नहीं, लेकिन ये बात सही है, बीस साल हो चुके हैं, लेकिन ये देश लोकतंत्र है, लोकतंत्र में सवाल उठाने पर कोई पाबंदी नहीं है। और कई लोगों ने तब भी उठाए कि उस प्लेन को क्यों उड़ने दिया, ये सवाल तब भी उठा था, ऐसा नहीं है कि नहीं उठा था। और ये सवाल अपने आप में वाजिब है। सवाल ये है कि जब आप विपक्ष में होते हैं बहुत आसान होता है ये सवाल उठाना, जब आप वाकई सरकार में होते हैं, जो वाजपेयी जी तब थे, तब जब दो सौ लोगों की जिंदगी का सवाल था, तब जवाब देना बहुत मुश्किल होता है।
यार सब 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 मानते हैं, सब मानते हैं कि वो समय जा क्या थी हमारे सामने परिस्थिति और वो जान बचाने थे, उस सबके हमारी भी योगदान रही उसमें, हम भी समर्थन किए कि उन उन लोगों की जान बचाने के लिए, पार्लियामेंट के अंदर हुआ बाहर हुआ।
जी
अब सवाल ये नहीं है कि जान बचाना चाहते हो या नहीं, सवाल ये था कि क्या हमारी सुरक्षा की बात कह रहे हो आप। सुरक्षा की बात, जब आतंकवादी हमारे प्लेन को हाईजैक करके ले जाते हैं तो उसके ऊपर अपनी सुरक्षा की परिस्थिति क्या थी और आज क्या है।
ठीक है,
सुरक्षा की बात कर रहे हो तो एक इंसिडेंट पे नहीं, पूरा बात करिए। जो अभी वो कमेटी की रिपोर्ट के बारे में जिक्र हुआ, जो चालीस परसेंट हमारे डिफेंस इक्विपमेंट ऑब्सोलीट है उसका जिक्र हुआ, तो ये सब बातें हैं। ये है सुरक्षा का सवाल।
तो आप समझते हैं कि पुलवामा में इंटेलिजेंस फेलियर हुआ या नहीं, इस पर इस पर सवाल उठाना वाजिब है या दे या एक तरह से एंटी नेशनल है?
ये सवाल उठाया जे एंड के के गवर्नर साहब ने। पुलवामा होते ही अगले दिन वहां के गवर्नर साहब ने ये कहा ये इंटेलिजेंस फेल्योर है। मैं नहीं उठाया, सेम डे नाइट मैं नहीं उठाया। ये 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 ये
आज की तारीख में क्या आप समझते हैं इस तरह के सवाल, ये मेरा आखिरी सवाल है, क्या आप समझते हैं आज की तारीख में इस तरह के सवाल उठाना वाजिब है या नहीं?
यार उठाना ही मतलब जब उठाते उन्हीं के लोग जो उठाते वहां का स्टेट का गवर्नर, जब सेंट्रल रूल में है स्टेट और वो है वहां के स्टेट का चीफ एडमिनिस्ट्रेटर, वो कहते हैं कि इंटेलिजेंस फेल्योर हुआ है, तो हम कहाँ से उठा रहे हैं?
sitaram yechury जी, आप हमेशा सवाल उठाते हैं, इसीलिए आपकी एक छवि बन गई है, विपक्ष की छवि। आपने एक तरह से अपने पक्ष का अपने पक्ष की बात रखी, लेकिन एक तरह से विपक्ष की भी बात रखी। बहुत बहुत शुक्रिया sitaram yechury.